बीएमसी चुनाव आते आते मुझे लगता है कि उद्धव ठाकरे के गुट वाली शिवसेना का पूरी तरीके से सफाया हो जाएगा। महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे और bjp के गठबंधन वाली सरकार बनने के बाद भी ठाकरे गुट में बगावत अभी तक दोस्तों थमी नहीं है। लगातार उद्धव ठाकरे गुट से नेता छिटक करके एकनाथ शिंदे गुट या फिर भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते जा रहे हैं। अब एक बार फिर से उद्धव ठाकरे को बड़ा झटका लगा है। ठाकरे के एक और नेता ने उद्धव के खिलाफ में बगावत कर दी है, जिसकी वजह से ठाकरे गुट में खलबली मची हुई है। अब कौन से नेता ने उद्धव के खिलाफ में बगावत कर उन्हें 11,000 वोल्ट का झटका दे दिया है और बीएमसी चुनाव के मद्देनजर महाराष्ट्र की क्या राजनीतिक तस्वीर बन रही है, इस पर हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। महाराष्ट्र से दोस्तों इस वक्त एक बहुत ही बड़ी खबर आ रही है। खबर है कि उद्धव ठाकरे गुट के नेता और सांसद गजानन कीर्तिकर एकनाथ शिंदे की सेना में शामिल हो चुके हैं। उनकी एक तस्वीर सामने आई है जिसमें वो एकनाथ शिंदे के साथ में दिख रहे हैं। इसमें शिंदे गजानन को गुलदस्ता भेंट कर रहे हैं। गजानन एकनाथ शिंदे से मिलने के लिए वर्षा बंगले पर पहुंचे थे। mumbai नगर निगम चुनाव को देखते हुए उद्धव ठाकरे के लिए ये एक और बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। 11 नवंबर 2022 को वरिष्ठ नेता गजानन कीर्तिकर अचानक मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे से मिलने उनके आधिकारिक आवास पर पहुंच गए। वहां पर गजानन कीर्तिकर कथित तौर पर शिंदे गुट में शामिल होने के लिए सहमत हो गए, जिसे अब शिवसेना बाला साहेब ठाकरे के रूप में जाना जाता है। उसके बाद में वो cm एकनाथ शिंदे और पार्टी के अन्य नेताओं की उपस्थिति में रविंद्र नाट्य मंदिर में आयोजित एक कार्यक्रम में आधिकारिक रूप से पार्टी में शामिल हो गए। साल 2022 में बदलते घटनाक्रम में शिवसेना में हुए बंटवारे के बाद में सांसद गजानन कीर्तिकर एकनाथ शिंदे के साथ जाने वाले शिवसेना के तेरहवें सांसद हैं। यानी कि दोस्तों विधायक तो छोड़िए, बड़े पैमाने पर जो सांसद हैं वो भी एकनाथ शिंदे के गुट में शामिल होते जा रहे हैं। तेरहवें सांसद ये हैं जिनके पास में पहले से ही पार्टी के छप्पन विधायक से में से 40 विधायकों का समर्थन हासिल है। जून के महीने में दोस्तों बदले घटनाक्रम के बीच में एकनाथ शिंदे ने bjp के साथ में हाथ मिला लिया था और उद्धव ठाकरे को महाराष्ट्र की सत्ता से बेदखल होना पड़ा था, जिसके बाद में एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के cm हैं। गजानन कीर्तिकर को अपने गुट में शामिल होने पर cm एकनाथ शिंदे ने उनका स्वागत किया। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि mumbai उत्तर पश्चिम लोकसभा क्षेत्र के लोकप्रिय सांसद गजानन कीर्तिकर आधिकारिक रूप से बाला साहेब वंची यानी बाला साहेब की शिवसेना में शामिल हो चुके हैं। इस अवसर पर उनका गर्मजोशी के साथ में स्वागत किया गया और उन्हें भविष्य की सामाजिक और राजनीतिक प्रगति के लिए शुभकामनाएं भी दी गईं। mumbai के सांसद के इस फैसले को ग्रेटर mumbai नगर निगम के चुनाव से पहले उद्धव ठाकरे की शिवसेना के लिए बड़े झटके के रूप में देखा जा रहा है। कीर्तिकर को उद्धव ठाकरे समूह का एक वफादार सांसद माना जाता रहा था और उनकी राजनीतिक पटल पर एक बहुत ही बड़ी साख थी, इस लिहाज से उद्धव ठाकरे की अब लंका लग चुकी है। उन्हें बहुत ही ज़्यादा लॉयल माना जाता था, लेकिन उनके भी शिंदे समूह में शामिल होने से एकनाथ शिंदे समूह में सांसदों की संख्या अब तेरह हो चुकी है। पहले से ही चर्चा थी कि गजानन कीर्तिकर शिंदे समूह में शामिल होंगे। गजानन कीर्तिकर और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के बीच में 6 सितंबर को गुप्त मुलाकात की खबरें भी आई थी मीडिया के हवाले से। उस समय कहा गया था कि सांसद कीर्तिकर मुख्यमंत्री के सरकारी आवास पर भगवान गणपति के दर्शन करने के लिए पहुंचे थे। इसके अलावा ऐसी खबरें भी थी कि कीर्तिकर हाल ही के दिनों में विभिन्न कारणों से ठाकरे खेमे में खुश नहीं थे। लगातार ठाकरे खेमे से नाराजगी की उनकी खबरें आ रही थीं। इससे पहले एकनाथ शिंदे ने सत्ता में आने के बाद में जुलाई के महीने में कीर्तिकर से मुलाकात की थी। उस वक्त एकनाथ शिंदे ने यह भी कहा था कि यह कोई राजनीतिक मुलाकात नहीं है। उन्होंने कहा था कि वो बीमार होने के कारण कीर्तिकर से मिले थे। उन्यासी वर्षीय गजानन कीर्तिकर उत्तर पश्चिमी mumbai निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा सांसद हैं। तो ऐसे में उस पूरी की पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी से अब उद्धव ठाकरे गुट को आसानी से खदेड़ने में आसानी होगी एकनाथ शिंदे गुट और भारतीय जनता पार्टी के लिए। तो कीर्तिकर का जो गजानन कीर्तिकर है, जो तेरहवें सांसद बताए जा रहे हैं, जो कि अभी तक एकनाथ शिंदे गुट में शामिल हो चुके हैं, उनके इस गुट में शामिल होने के बाद में उद्धव ठाकरे खेमे में हड़कंप देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि उद्धव ठाकरे को भनक भी नहीं लगती है। उनके नेता, कद्दावर नेता मैं कहूंगा कि एकनाथ शिंदे के पास में जाते हैं, उनके वर्षा बंगले पर पहुंच जाते हैं, उनसे मुलाकात होती है और अचानक से खबर आती है कि महाराष्ट्र की सियासी तस्वीर पूरी तरीके से बदल गई, क्योंकि एक मुलाकात इतनी ज़्यादा अहम हो जाती है कि उसके बाद में वो नेता सीधे तौर पर उद्धव ठाकरे के खिलाफ में बगावत करके सीधे तौर पर एकनाथ शिंदे गुट में शामिल ही हो जाता है। और शामिल हों भी क्यों ना, क्योंकि जो ज़्यादातर शिवसेना का हिस्सा है, मैं कहूंगा कि 90 फीसदी तकरीबन शिवसेना का जो हिस्सा है वो एकनाथ शिंदे गुट में शामिल हो चुका है। तो इस लिहाज से अब उद्धव ठाकरे के घेमे में जो गिने चुने विधायक या फिर सांसद बचे हैं वो भी धीरे धीरे शिफ्ट होते जा रहे हैं एकनाथ शिंदे गुट के साथ में। अब जो गजानन कीर्तिकर एकनाथ शिंदे गुट में शामिल हुए हैं और वो भी बीएमसी चुनाव से ठीक पहले, अब इस पर बीएमसी चुनाव पर क्या असर पड़ने वाला है, बीएमसी चुनाव की क्या सियासी तस्वीर बनने वाली है, इस पर भी हम जरा चर्चा कर लेते हैं। दरअसल बीएमसी चुनाव में वैसे ही भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे जो गुट है उसने उद्धव ठाकरे के खिलाफ में सटीक फील्डिंग लगाई हुई है। एक बड़ी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी के तहत काम किया जा रहा है और जो उद्धव ठाकरे गुट के शिवसेना की एक तरीके से बीएमसी पर बपौती रही है, हमेशा से ही उनका शासन रहा है उस पर, अब उनके हाथ से वो छीनने के लिए भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे मिलकर के एक बड़ी स्ट्रेटजी पर काम कर रहे हैं और उसी स्ट्रेटजी का हिस्सा बताया जा रहा है गजानन कीर्तिकर को अपने जो उनका खेमा है उसमें शामिल करना, उसकी वजह से अब उद्धव ठाकरे को बड़े पैमाने पर बीएमसी चुनाव में राजनीतिक चोट दी जा सकती है और कहीं ना कहीं बीएमसी पर जो शिवसेना का कब्जा रहा है उद्धव ठाकरे गुट की, उस कब्जे से आबाद करवाना बीएमसी को, नगरपालिका को भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे के अंडर में लेकर के आना, इसके लिए ये बहुत बड़ी सफलता बताई जा रही है। और भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे गुट पहले ही इस बात का ऐलान कर चुका है कि इस बार कुछ भी हो जाए, लेकिन जो महानगर पालिका के चुनाव हैं उसमें उद्धव ठाकरे गुट को हम आसानी से सत्ता हासिल नहीं करने देंगे। और बीएमसी में तमाम घोटाले को लेकर भी आरोप लग रहे हैं उद्धव ठाकरे गुट पर, जिस पर कार्रवाई की गई है, इन्वेस्टिगेशन जो है उस पर भी चल रही है। तो गजानन कीर्तिकर की अचानक से एकनाथ शिंदे गुट में आ जाना, ये मुझे लगता है कि उद्धव ठाकरे के लिए चुनावी तौर पर बहुत ही बड़ा झटका है। हालांकि अब उद्धव ठाकरे को थोड़ी सी शांति इसलिए मिल गई होगी क्योंकि उनके जो बड़बोले नेता हैं sanjay raut, जिन्हें निकलवाने के लिए तमाम वकीलों की ब्रिगेड खड़ी कर रखी थी उद्धव ठाकरे ने, वो अब जेल से बाहर आ चुके हैं। तो ऐसे में बीएमसी चुनाव में मुझे लगता है कि उद्धव ठाकरे को थोड़ा सा चुनाव प्रचार में एक सहूलियत होती हुई दिखाई देगी। लेकिन अगर हम जमीनी तौर की राजनीति की बात करें तो कैसे एकनाथ शिंदे गुट और भारतीय जनता पार्टी ने जो एक बड़ा राजनीतिक जाल बिछाया है उद्धव ठाकरे के खिलाफ, और उद्धव ठाकरे उसमें धीरे-धीरे फंसते जा रहे हैं एक बड़ी स्ट्रेटेजी के तहत, जो मुझे लगता है कि आगामी बीएमसी चुनाव में शिंदे और भारतीय जनता पार्टी का जो गठबंधन है महाराष्ट्र में, उसे बड़ा राजनीतिक फायदा देने वाला है। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण को लेकर आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा।